नमस्कार साथियों, मैं Dr V K राय आपको मेरे channel doctor V K Ray homeopath clinic में बहुत बहुत स्वागत है। तो कैसे हैं आप? मैं आशा करता हूं कि आप बहुत ही अच्छे से होंगे। आज मैं चर्चा करने वाला हूं vomiting nausea के बारे में। तो आज मैं बतलाऊंगा कि इसके क्या कारण है, क्या लक्षण है, इसके लिए बेस्ट homeopathic medicine कौन-कौन है जो इसमें बहुत अच्छा लाभ देता है। तो आज मैं इन सारे चीज़ों पे चर्चा करूंगा। तो यदि आप मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो कृपया वीडियो को पूरा देखें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने के पहले मैं आपसे कहना चाहता हूं कि यदि अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें और यदि चैनल को सब्सक्राइब कर लिए हैं तो लाइक और शेयर करें। यह वीडियो जो है एजुकेशन और पर्पस बनाया जा रहा है। इस वीडियो में बतलाए गए जो भी मेडिसिन का यदि सेवन करना चाहते हैं तो उसको सेवन करने के पहले आपको अपने नज़दीकी होम्योपैथ डॉक्टर से जो है एक बार परामर्श जरूर ले लेना चाहिए। चलिए जानते हैं nausea and vomiting के बारे में। vomiting जो है हमारे आमाशय के भीतर के पदार्थों को बलपूर्वक मुंह के रास्ते जो निकालता है उसी को हम लोग जो है उल्टी या vomiting बोलते हैं। nausea बार बार उल्टी vomiting होने के वजह से यदि हम लोग को पहले ही जो है शंका हो जाता है कि हमको उल्टी होने वाला है, जो है अंदाज लग जाता है, इसी को हम लोग nausea बोलते हैं। इसके कई कारण होते हैं, जैसे गैस्ट्रिक के वजह से, अपच के कारण, ब्रेन ट्यूमर के कारण, या जिनको किसी भी दवाई का दुष्प्रभाव हुआ हो उसके कारण भी है जो उनको यह समस्या देखने को मिल सकता है। गर्भावस्था के दौरान यह समस्या देखने को मिलता है। चक्कर आने के कारण भी उनको यह समस्या देखने को मिल सकता है, या किसी भी जो है उनको गंध से यदि जो एलर्जी है उसके वजह से भी जो है उनको यह समस्या देखने को मिल सकता है। फूड पॉइजनिंग के वजह से उनको यह समस्या देखने को मिल सकता है। इनको माइग्रेन सर दर्द है, बहुत लंबे समय से सर दर्द लम-, चला आ रहा है, जिसके वजह से भी जो है उनको यह समस्या देखने को मिल सकता है, या किसी भी तरह के दर्द के कारण जो है उनको यह समस्या देखने को मिल सकता है।
आदि बहुत सारे ऐसे कारण होते हैं जिस कारण के वजह से उनको यह समस्या देखने को मिल सकता है। अब आइए जानते हैं इसके मुख्य लक्षण के बारे में जो इसमें देखने को मिलता है। तो इसमें जो है पेशेंट को बहुत ज़्यादा पेट में दर्द हो, हो सकता है, इसके लक्षण छाती में दर्द हो सकता है, बहुत ज़्यादा उल्टी करने की वजह से जो है उनको बेहोशी की हालात हो सकता है, उनको हल्का फीवर हो सकता है इसमें आदि बहुत सारे ऐसे लक्षण हैं जो इस समस्या में देखने को मिलता है। अब आइए जानते हैं बेस्ट homeopathic medicine के बारे में, जो homeopathic medicine इस समस्या में बहुत ही अच्छा लाभ देता है। तो सबसे पहला मेडिसिन उनके लिए रहेगा जिनको यह समस्या लंबे समय से चला आ रहा है, उनको कभी ठीक होता है और फिर कुछ दिनों के बाद जो है उनको vomiting की समस्या देखने को मिलता है। उनका जीभ का रंग साफ हो, उनको यह समस्या बार बार रिपीटेशन हो vomiting का, यदि ऐसा लक्षण देखने को मिल रहा है तो उनके लिए इपिकैक थर्टी पावर में बहुत ही अच्छा लाभ देता है, जिनको लंबे समय से चला आ रहा है। यदि उनको बार बार कै हो रहा है जिससे वह बहुत ज़्यादा परेशान हो गए हैं, तो उस कंडीशन में इपिकैक का लो पोटेंसी उनको यूज करना चाहिए। सिक्स पोटेंसी में यूज करें, हर दस से पंद्रह मिनट पे उनको तीन से चार बार इसका जो है रिपीटेशन कर लें, ले लें इसका सेवन दो दो बूंद डायरेक्ट अपने जीभ पे, इससे उनको तुरंत लाभ देखने को मिल जाएगा। उसके बाद थर्टी पावर में यूज करें, कम से कम एक आध सप्ताह आपको बहुत अच्छा लाभ देखने को मिलेगा। अगला homeopathic medicine उनके लिए रहेगा जिनको ग्रीष्म भोजन करने के बाद या मसालेदार भोजन करने के बाद, तीखा भोजन करने के बाद यदि उनको यह समस्या देखने को मिल रहा है तो यह लक्षण में, इस स्थिति में, कंडीशन में बहुत अच्छा लाभ देता है homeopathic medicine, जिसका नाम है नक्स वोमिका थर्टी पावर में। इसको डायरेक्ट अपने जीभ पे जो है आपको दो से तीन बूंद टपका लेना है, चुआ लेना है। ऐसा आपको दो से तीन बार इसका उपयोग करना है। यह homeopathic medicine आपको यह स्थिति में आपको बहुत अच्छा लाभ देता है। अगला homeopathic medicine उनके लिए रहेगा जिनको बहुत ज़्यादा उल्टी की समस्या देखने को मिल रहा है, उनको प्यास बहुत जल्दी जल्दी लग रहा है और जैसा ही पानी वह पीते हैं तो दोबारा फिर से उनको उल्टी की समस्या देखने को मिलता है। यदि ऐसा लक्षण देखने को मिले तो उनके लिए बहुत ही लाभदायक homeopathic medicine है, जिसका नाम है आर्सेनिक एल्बम थर्टी पावर में। इसकी डोज दो से तीन बूंद डायरेक्ट अपने जीभ पे जो है टपका लेना है, चुआ लेना है। ऐसा उनको तीन बार उपयोग करना है, सुबह दोपहर शाम। यह homeopathic medicine उनको इस स्थिति में, इस समस्या में बहुत ही अच्छा लाभ देता है।
अगला homeopathic medicine उनके लिए रहेगा जो लोग गरिष्ठ भोजन कर लेते हैं उसके बाद यह समस्या देखने को मिल रहा है, या चिकनाई युक्त भोजन कर लिए हैं उसके कारण उनको यह समस्या देखने को मिल रहा है, तो उनके लिए बहुत ही लाभदायक homeopathic medicine है जिसका नाम है पल्सेटिला थर्टी पावर में। इसकी डोज भी सेम रहेगा, दो से तीन बूंद डायरेक्ट अपने जीभ पे जो है टपका लेना है, चुआ लेना है। ऐसा उनको दो से तीन बार इसका उपयोग करना है। अगला homeopathic medicine उनके लिए रहेगा जो लोग कहीं भी यात्रा करते हैं, यदि गाड़ी में, चाहे वह बस हो, कार हो, ट्रेन हो, हवाई जहाज हो, कहीं भी यदि यात्रा वह करते हैं तो उनको उल्टी की समस्या देखने को मिलता है, तो उनके लिए बहुत ही लाभदायक homeopathic medicine है कोकुलस इंडिका थर्टी पावर में। इसकी डोज रहेगा दो से तीन बूंद डायरेक्ट अपने जीभ पे जो है उनको टपका लेना है, चुआ लेना है। उनको इतना ज़्यादा इस समस्या के वजह से उनको वह परेशान हो जाते हैं कि जैसे ही उनको कहीं जाना रहता है गाड़ी के से, तो वह पहले ही जो है डर जाते हैं। उनको पहले ही मन में जो है डर बन जाता है कि हमें जो है गाड़ी में बैठते ही जो है हमें कै होने लगेगा। यदि ऐसा लक्षण देखने को मिले तो आप जो है यह homeopathic medicine का ज़रूर उपयोग करें और उस कंडीशन में आपको जो है अपने पैकेट में यह homeopathic medicine को रखना है और गाड़ी में बैठने से पहले ही आपको दो बूंद अपने जीप पे जो है डायरेक्ट ले लेना है। या गाड़ी में बैठे हैं और आपको अनुभव हो कि मुझे अब जो है कै होने वाला है, आपको जो है जी मिचलाने लगे, जैसे ही आपको जो है दो बूंद अपने जीभ पे ले लेना है। इस लक्षण में आपको बहुत अच्छा लाभ देता है यह homeopathic medicine. तो मैंने जो आपको चार पांच तरह का homeopathic medicine बतलाया, यदि आप लक्षण के अनुसार इसका उपयोग करते हैं तो मैं आशा करता हूं कि आपको यह लक्षण में, यह समस्या में बहुत ही अच्छा लाभ देता है यह homeopathic medicine. अब मैं जो homeopathic medicine के बारे में चर्चा करने वाला हूं वह homeopathic medicine सारे लक्षणों में सारे लोगों के लिए बहुत ही लाभदायक है। उस homeopathic medicine का नाम है nausea net drop. इसकी डोज रहेगा पंद्रह बूंद बड़े लोगों को तीन बार, सुबह दोपहर शाम। यह सारे लक्षणों में, सारे समस्याओं में, चाहे किसी भी कारणवश आपको vomiting nausea की समस्या देखने को मिले, हर लक्षण में यह जो है nausea के कंडीशन में, nausea की स्थिति में, vomiting की स्थिति में बहुत अच्छा लाभ देता है यह homeopathic medicine.
तो धन्यवाद दोस्तों पूरा वीडियो देखने के लिए। मैंने जो आपको यह homeopathic medicine बतलाया, यह homeopathic medicine आपको होम्योपैथ मेडिकल स्टोर में या ऑनलाइन भी मिल जाएगा। जैसा भी आपको सुविधा लगे आप यह homeopathic medicine को खरीद सकते हैं। तो यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें और मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बतलाएं कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। तो मैं फिर से आप लोगों का कहना चाहता हूं कि यदि अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें और यदि चैनल को सब्सक्राइब कर लिए हैं तो लाइक और शेयर करें। तो फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक पे। तब तक जो है आप अपने हेल्थ को हेल्दी रखें। टेक केयर। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।